हेलो गाइस, स्वागत है आप सबका। आज हम बात करेंगे अदानी पावर की और पहला का जो यहाँ का हाई था, बिल्कुल आज उसने वहाँ पर वो हाई को जो है इसने टेस्ट किया, चार सौ नब्बे रुपये का आज हाई इसने जो है हाई बनाया, वहाँ से हल्की सी मुनाफा वसूली आई। और यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो अभी फ़िलहाल एक हल्की सी कप एंड हैंडल जैसी जो है पैटर्न बनी, लेकिन ये परफेक्ट नहीं है बिल्कुल बिल्कुल because कि यहाँ पर जो ये रेड कलर की कैंडल है उसका हाई जो है यहाँ तक चार सौ दस रुपये के आसपास का नहीं था, वो चार सौ रुपये तक का था, चार सौ दो रुपये के आसपास का, लेकिन फिर भी ये कप एंड हैंडल जैसे पैटर्न यहाँ पर बनी हुई दिख रही है फिलहाल। तो आगे देखते हैं कि क्या इसके अंदर ये ब्रेकआउट आ सकता है या नहीं। आज अगर देखेंगे वॉल्यूम जो अच्छा खासा रहा, यहाँ पर अगर देखेंगे तकरीबन एक करोड़ और सत्ताईस लाख के आसपास की डिलीवरी उठी, तकरीबन फोर्टी फाइव परसेंट के आसपास की जितने भी शेयर ट्रेड हुए उसके अंदर। पंद्रह मिनट का चार्ट हम देखें तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि कल के दिन अगर देखें तो थोड़ी सी एक कंसोलिडेशन जैसा था, हालांकि कल भी थोड़ी सी जो है इसके अंदर तेज़ी थी और आज के दिन तो अगर देखें तो अच्छी खासी तेज़ी थी। फिर दोपहर के बाद अगर देखें तो वापस से थोड़ी सी मुनाफा वसूली आई, हालांकि बाज़ार भी जो है आज इसके अंदर भी थोड़ी सी करेक्शन था। और यहाँ पर वीकली चार्ट जब हम इसका देखते हैं क्लियर कट यहाँ पर अगर देखें तो हिडनबर्ग की रिपोर्ट आई, यहाँ से लेकर यहाँ तक ये इस तरीके से जिगजैग मोमेंट में जो है ये ऊपर जा रहा है। इस तरीके से पहले तेज़ी आती है, फिर करेक्शन, फिर तेज़ी, फिर करेक्शन, और अब वापस से ये तेज़ी आती आई है। और अब इस प्राइस को चार सौ दस को अगर ये क्रॉस करता है तो जो है यहाँ पर ये चार सौ तीस रुपये के आसपास का जो इसका लाइफ टाइम हाई है यहाँ पर ये जा सकता है। लेकिन अगर ये इसको सक्सेसफुली पार नहीं कर पाता तो ये वापस से थोड़ा सा जो है इसके अंदर प्रॉफिट बुकिंग भी आ सकती है, जो कि इसको तीन सौ नब्बे से तीन सौ अस्सी रुपये तक ले जा सकती है। फिलहाल अभी ऐसा लग रहा है। डेली चार्ट है इसका, चार सौ एक रुपये का प्राइस है। तो यहाँ पर भी ये जो है लंबा चार्ट लगाया है और यहाँ पर आप वही चीज़ जो है देख सकते हैं जो हमने वीकली चार्ट के ऊपर देखी कि एक तेज़ी, उसके बाद करेक्शन, फिर तेज़ी, फिर छोटा छोटा करेक्शन, और यहाँ पर जो है ये तेज़ी अच्छी खासी थी। ये भी आप देखें, ये जो तेज़ी थी इन तेज़ी से बड़ी है, ये इस यहाँ पर जो तेज़ी जितनी भी आई थी उनसे ये काफ़ी बड़ी तेज़ी थी, तो करेक्शन भी, प्रॉफिट बुकिंग भी इतना ही ज़्यादा आया। यहाँ पर भी अगर आप देखेंगे तो छोटे छोटे ये जो है प्रॉफिट बुकिंग आ रहे थे, लेकिन यहाँ पर जितनी तेज़ी थी उस तरीके से जो है प्रॉफिट बुकिंग भी इतनी ज़्यादा आई और उसके बाद वापस से अब जो है ये बाउंस बैक आया है। एकदम से ऐसा लग रहा है कि वी शेप रिकवरी आई है। अब यहाँ पर अगर ब्रेकआउट देता है ये काफ़ी जो है अब यहाँ पर देखना बनता है, काफ़ी इंटरेस्टिंग भी है कि इसको क्रॉस कर पाता है या नहीं। अगर बाज़ार का साथ रहा, बाज़ार के अंदर अगर तेज़ी रही तो ऐसा लग रहा है कि जो है इसको ये पार कर पाए, इसको पार कर सकता है चार सौ दस रुपये का, और फिर जो है ये चार सौ तीस तक जाने की संभावना इसकी हो सकती है। लेकिन अगर नहीं कर पाया तो जैसे कि हमने यहाँ पर जो सपोर्ट इसके है तीन सौ नब्बे से तीन सौ अस्सी, वहाँ तक जाने की संभावना इसकी भी रह सकती है। तो सपोर्ट और रजिस्टेंस इसको देख लेते हैं यहाँ पर। तो अभी चार सौ एक रुपये का प्राइस है, तो पहला सपोर्ट जैसे कि हमने डिस्कस किया तीन सौ नब्बे, दूसरा सपोर्ट जो है तीन सौ अस्सी का जोन यहाँ पर दिख रहा है। रजिस्टेंस की बात करें तो डेफिनेटली पहला रजिस्टेंस चार सौ दस रुपये यहाँ पर अगर देखें, पहले भी यहीं पर एक ने एक रजिस्टेंस फेस किया था, आज भी वहीं पर एक रजिस्टेंस फेस किया। अगर इसको पार करता है तो दूसरा रजिस्टेंस डेफिनेटली यहाँ पर चार सौ तीस रुपये के आसपास हो सकता है, क्योंकि यहाँ पर जो है इसका लाइफ टाइम हाई है। और ये बात हो रही है शॉर्ट टर्म की, तो नज़र रहेगी कल भी इसके ऊपर। और अगर आपकी अगर इसके अंदर होल्डिंग है तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कर लें हमारे चैनल को, इसके ऊपर हम डेली अपडेट लाते रहते हैं टेक्निकल चार्ट के ऊपर। <clears throat> दूसरे शेयर की बात कर लेते हैं, अदानी एंटरप्राइज, इसके अंदर करेक्शन था दो परसेंट के आसपास का। यहाँ पर अभी देखेंगे तो कल जो है इसने फाइव और नाइन डेज़ के मूविंग एवरेज के ऊपर निकलने की कोशिश की, लेकिन वहाँ पर टिक नहीं पाया, थोड़ा सा नीचे आया आज के दिन। और यहाँ पर अगर देखें तो आज इन दोनों ही मूविंग एवरेज के नीचे आया है। वीकली चार्ट के ऊपर जब हम देखते हैं तो पिछले जो है तीन चार हफ्ते से जब से ये फाइव और नाइन वीक की मूविंग एवरेज जो है इसको तोड़कर नीचे आया है, उसके बाद जो है इसके ऊपर जा नहीं पा रहा है। जैसे कि यहाँ पर इसने ट्राई की थी पिछले हफ्ते भी, उसी जो फाइव वीक का जो मूविंग एवरेज है उसके ऊपर भी अभी ये नहीं जा पा रहा है। तो स्ट्रेंथ के अंदर थोड़ी सी कमी दिख रही है। और इसके पहले भी हमने चर्चा की थी कि यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो तेईस सौ रुपये के आसपास का इसका पहला रजिस्टेंट एरिया बन सकता है, बिल्कुल वहीं पर इसने रजिस्टेंट लिया है। यहाँ पर डेली चार्ट के ऊपर तो इसके भी जो है सपोर्ट और रजिस्टेंस हम देख लेते हैं, फिलहाल ऐसा लग रहा है। और एक चीज़ अगर देखें तो यहाँ पर एक्चुअली ये जो इक्कीस सौ साठ रुपये का जो जोन है, पहली बार भी देखें तो यहाँ पर भी इसने सपोर्ट लिया था और यहाँ पर भी सपोर्ट लिया था। तो ये अब जो है सपोर्ट एरिया इसका नज़दीक फिर से इसका आ गया है, लेकिन यहाँ पर अब इस सपोर्ट के ऊपर ये टिकता है या नहीं, अगर ज़्यादा करेक्शन आता है तब की बात है, वो देखना बनता है। बाकी बाईस सौ चौदह रुपये का प्राइस है अभी। तो पहला सपोर्ट हम देख लेते हैं। पहला सपोर्ट जो है यहाँ पर दिख रहा है डेफिनेटली जो है, एक तो कल हमने जो बात की थी बाईस सौ बीस रुपये के आसपास का सपोर्ट, अभी जो है इक्कीस सौ साठ रुपये के आसपास का एरिया जो कि यहाँ पर इसने पिछली बार सपोर्ट लिया था, वही सपोर्ट जो है अभी भी दिख रहा है। और दूसरा सपोर्ट अगर बाई चांस अगर इसको तोड़ता है तो जो है इक्कीस सौ बीस का जोन, यहाँ पर बात हो रही है शॉर्ट टर्म की, तो इन दोनों ये जो है सपोर्ट दिख रहा है। अगर रजिस्टेंस की बात करें तो आज भी अगर देखेंगे तो बाईस सौ बहत्तर रुपये के आसपास का इसने वहाँ पर तक का हाई बनाया था। तो पहला रजिस्टेंस अगर देखें तो बाईस सौ साठ रुपये के आसपास का दिख रहा है और दूसरा रजिस्टेंस अभी भी अगर देखें तो तेईस सौ रुपये के आसपास का, क्योंकि यहाँ पर जो है फाइव वीक की जो है मूविंग एवरेज है इसी लेवल के आसपास। तो यहाँ पर जो है इन सपोर्ट और रजिस्टेंस को जो आप इसके ऊपर नजर रख सकते हैं फॉर द शॉर्ट टर्म के लिए अगर देखें तो। अदानी विलमार की बात कर लेते हैं, तीन सौ रुपये का प्राइस है। काफ़ी अगर देखें तो इसके अंदर एक पहले भी इसी जोन के आसपास इसने जो है सपोर्ट लिया था, उसके बाद बाउंस बैक आया था, उसके बाद ये खबर भी आई थी इसके ऊपर, सबको इसके बारे में पता भी है। और यहाँ पर अभी जो है तीन सौ रुपये के आसपास का प्राइस है। और इसके अगर सपोर्ट और रजिस्ट्रेशन हम देखें तो जो दिख रहे हैं टेक्निकल चार्ट के ऊपर वो हम जो है यहाँ पर डिस्कस कर लेते हैं। ज़्यादा इसके बारे में हम बात फिलहाल नहीं करेंगे। अगर आपकी इसके अंदर होल्डिंग है तो सब्सक्राइब जरूर कर ले हमारे चैनल को। इसके ऊपर भी अगर, अगर आप चाहें तो डेली हम टेक्निकल चार्ट के ऊपर अपडेट भी जो है लाएंगे। तीन सौ रुपये का प्राइस है तो इसके अंदर जो सपोर्ट दिख रहा है, पहले तो ये इस प्राइस के ऊपर जो अवेलेबल है तीन सौ रुपये, ये भी एक सपोर्ट बन सकता है। उसके नीचे की अगर बात करें तो दो सौ अस्सी रुपये के आसपास का जो जोन है वो भी एक जो है अच्छा सपोर्ट बन सकता है। रजिस्ट्रेशन की बात करें तो यहाँ पर पहला रजिस्ट्रेशन जो है तीन सौ बीस रुपये और उसके बाद देखें तो तीन सौ तीस का प्राइस। तो इन दोनों ही सपोर्ट और रजिस्ट्रेशन के ऊपर जो है आप ध्यान रख सकते हैं। अदानी पोर्ट की हम बात कर लेते हैं, इसके आज क्वार्टर टू के रिजल्ट आए, रिजल्ट अच्छे थे ऐसा लग रहा है। और इसके ऊपर जो है हम वीकेंड के ऊपर अगर हो सकेगा तो चर्चा भी करेंगे इसके फंडामेंटल की। कल भी इसके ऊपर हमने चर्चा की थी, इसके ऊपर एक अच्छी खासी न्यूज़ भी थी, इसके ऊपर भी आप नज़र रख सकते हैं जिन्होंने मतलब कि जिनके पास ये नहीं है ये।
आठ सौ छः रुपये का प्राइस है, डेढ़ परसेंट के आसपास की जो है इसके अंदर थोड़ी सी एक गिरावट देखने को मिली। बाजार भी जो है इसके अंदर भी करेक्शन था और काफ़ी ये जो है लॉन्ग टर्म के लिए अच्छा मतलब कि रह सकता है। शेयर धीमा है लेकिन जो है लॉन्ग टर्म के लिए अच्छा रह सकता है, जैसे कि अदानी एंटरप्राइज है, ऐसा मुझे लग रहा है। यहाँ पर अभी देखें तो फाइव और नाइन डेज़ का जो मूविंग एवरेज है उसके आसपास जो है आज इसने सपोर्ट लिया है। आप यहाँ पर देख सकते हैं इस आज की रेड कलर की कैंडल को। अब यहाँ पर अगर इसके सपोर्ट और रजिस्टेंस हम देख लेते हैं, पहले तो ये पंद्रह मिनट का चार्ट देखते हैं तो आज के दिन अगर देखें तो शुरुआत जो है वो अच्छी खासी रही थी, आठ सौ तीस रुपये के आसपास गया, उसके बाद एक लगातार जो है इसके अंदर हल्की सी गिरावट देखने को मिली और आखिर में अगर देखेंगे तो थोड़ी सी गिरावट बढ़ी और यहाँ पर आठ सौ रुपये के आसपास जो है इसने क्लोजिंग दी। और कल भी हमने चर्चा की थी कि आठ सौ रुपये के आसपास जो पहला सपोर्ट इसको मिल सकता है। वीकली चार्ट के ऊपर जब हम देखते हैं इसको तो यहाँ पर भी फाइव और नाइन वीक का जो मूविंग एवरेज है डेफिनेटली ये आठ सौ के करीब है और अभी इसका प्राइस जो है इसके भी ऊपर काम कर रहा है। अगर बाजार का साथ आता मिलता है तो वापस से थोड़ा सा बाउंस बैक आ सकता है, या फिर अगर ये जो कैंडल है कल का ये वीकली चार्ट है, ये वीकली कैंडल है, अगर थोड़ी सी गिरावट और रही तो एक जो है एक बेरिश हैमर सी कैंडल बनेगी, तो जो है थोड़ा सा वीकनेस इनके अंदर जो है आने वाले हफ्ते में हो सकती है। बाकी अगर देखें डेली चार्ट के ऊपर अब सपोर्ट और रजिस्टेंस देख लेते हैं जो कि काफ़ी यूजफुल रह सकते हैं एक शॉर्ट टर्म ट्रेडर्स हो या लॉन्ग टर्म ट्रेडर्स। और अगर आपकी इसके अंदर भी होल्डिंग है तो प्लीज़ सब्सक्राइब जरूर कर ले हमारे चैनल को, इसके ऊपर भी जो है हम डेली टेक्निकल चार्ट के ऊपर जो है एनालिसिस करेंगे। आठ सौ छः का प्राइस है, पहला सपोर्ट एरिया सपोर्ट जोन जो है डेफिनेटली इसका अभी ये आठ सौ का जोन है जो कि ये नज़दीकी है काफ़ी। उसके नीचे देखें तो एक सपोर्ट दिख रहा है सात सौ अस्सी और इसके बाद देखें तो सात सौ सत्तर, तो मतलब कि ये जो रेंज है दूसरी रेंज, ये एक जो है दूसरा सपोर्ट इसके लिए बन सकता है सात सौ अस्सी से सात सौ सत्तर का प्राइस। ये दोनों ही मतलब कि एक सपोर्ट है, इसके ऊपर आप ध्यान रख सकते हैं ऐसा लग रहा है। और रजिस्टेंस की बात करें तो यहाँ पर अभी जो फिलहाल रजिस्टेंस है आज आठ सौ तीस रुपये के आसपास का इसने जो है वहाँ पर का हाई टच किया। अगर तेज़ी आती है तो पहला इसका जो रजिस्टेंस दिख रहा है वो आठ सौ चालीस और दूसरा रजिस्टेंस जो है आठ सौ साठ रुपये का जोन। तो ये जो है सपोर्ट और रजिस्टेंस के ऊपर जो है आप नज़र रख सकते हैं। और आज के वीडियो में इतना ही। अगर अच्छा लगा तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब करें। और एक स्टैंडर्ड डिस्क्लेमर जो कि मैं हमेशा देता हूँ, आप कोई भी ट्रेड ले उससे पहले अपनी रिसर्च करें, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर की सलाह ले, उसके बाद ही कोई डिसीजन ले, और डिसीजन ले तो उसकी जिम्मेदारी मेचोरिटी के साथ खुद ही ले। ये वीडियो मैंने एजुकेशन पर्पज़ के लिए बनाया है, मेरी तरफ से कोई भी बाय या सेल की रिकमेंडेशन नहीं है। Thank you.